प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज स्पेन के पीएम पेड्रो सांचेज के साथ गुजरात का दौरा करेंगे और इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी अपने समकक्ष पेड्रो के साथ वडोदरा में C-295 विमान के निर्माण के लिए टाटा एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स का संयुक्त रूप से उद्घाटन भी करेंगे। ये भारत में सैन्य विमानों के लिए निजी क्षेत्र की पहली फाइनल असेंबली लाइन होगी। और इसी के साथ आपको बता दें, इससे पहले अक्टूबर 2022 में प्रधानमंत्री ने वडोदरा फाइनल असेंबली लाइन यानी FL की आधारशिला रखी थी। C-295 विमान के निर्माण के तहत कुल 56 एयरक्राफ्ट बनाने की योजना है, जिनमें से 16 स्पेन से सीधे एयरबस द्वारा डिलीवर किए जा रहे हैं। वहीं बाकी 40 का निर्माण भारत में किया जाना है। प्रधानमंत्री मोदी अपने स्पेनिश समकक्ष के साथ सुबह करीब 10 बजे उद्घाटन के बाद सुबह करीब 11 बजे वडोदरा के लक्ष्मी विलास पैलेस जाएंगे।
दौरा और कई सारे मायनों में खास है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये गुजरात दौरा। यहाँ वडोदरा में निजी क्षेत्र में देश के पहले एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग प्लांट का शुभारंभ होगा। अधिक जानकारी के लिए हमारे पॉलिटिकल एडिटर राजीव तिवारी फिलहाल फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। राजीव, देखिए क्या कुछ पूरी जानकारी, कई सारे मायनों में खास है, गुजरात के लिए कहीं ना कहीं सौगात भी होगी।
बिल्कुल, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आज गुजरात दौरा बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखिए विकास कार्यों को लेकर के प्रधानमंत्री पिछले दिनों जिस तरह से गुजरात में तमाम जो है शिलान्यास किए और अब जो है आज बड़ा शिलान्यास होने वाला है। सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए प्रधानमंत्री के साथ जो है ये स्पेन के प्रधानमंत्री भी मौजूद रहेंगे। और एक सबसे बड़ा डेवलपमेंट ये है कि देखिए निजी क्षेत्र में ये पहला देश का पहला एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग प्लांट का आज से शुभारंभ होगा वडोदरा में। तो कहीं ना कहीं देखिए लगातार गुजरात में जो लगातार जब मुख्यमंत्री थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब मुख्यमंत्री थे उस दौरान से ही जो विकास कार्य उन्होंने शुरू किया था, आज वो पूरी तरह से दुनिया में परचम लहरा रहा है। और यह जो डेवलपमेंट हो रहा है, आज जो शुभारंभ होगा एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग का, यह कहीं ना कहीं बहुत बड़ा विकास का कार्य शुरू हो रहा है और ये निजी क्षेत्र का पहला जो है एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग है।
जी
और सबसे बड़ी बात है कि इस दौरान स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज भी जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ रहेंगे। दोनों लोगों का बड़ा कार्यक्रम है, दोनों लोगों का रोड शो भी है, तो रोड शो भी करेंगे। और देखिए अगर क्या विकास कार्यों की बात की जाए या औद्योगिक धंधों की बात की जाए तो शुरू से ही गुजरात नंबर 1 रहा है, अग्रणी प्रदेश रहा है। तो ऐसे में तमाम जो डेवलपमेंट के काम हुए हैं और स्पेन के प्रधानमंत्री और भी जगह जाएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ, आज जो पूरा डेलीगेशन जो है तो उनके साथ है। तो आने वाले समय में कैसे स्पेन के साथ संबंधों को और मजबूत करना है, यह एक बड़ा कदम रहेगा। क्योंकि देखिए स्पेन के प्रधानमंत्री में भारत दौरे पे हैं और माना जा रहा है कि आने वाले समय में व्यापारिक दृष्टिकोण से दोनों देशों के संबंध और मजबूत होंगे। तो ऐसे में प्रधानमंत्री खुद जो है गुजरात दौरे पे हैं और गुजरात में जो तमाम डेवलपमेंट के काम हुए हैं आज वो भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ जो रहेंगे मौजूद। तो एक बड़ा कहा जा सकता है शुभ संकेत है व्यापारिक दृष्टिकोण से दोनों देशों के बीच में। और साथ ही सबसे बड़ी बात यह है कि आने वाले समय में और ढेर सारे कार्यक्रमों को लेकर के शिलान्यास करने वाले प्रधानमंत्री आज दौरे पे जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो विजन है कि 2047 तक भारत को विकसित राष्ट्र बनाना है, उसी दिशा में प्रधानमंत्री लगातार फोकस किए हुए हैं।
जी
देखिए तीसरी बार प्रधानमंत्री पद ग्रहण करने के बाद सीधे तौर पे लगातार उन्होंने बैठक किया, 100 दिन के एजेंडों में मंत्रियों से उन्होंने पूछा कि क्या कुछ डेवलपमेंट हो रहा है और सभी मंत्रालयों का क्या कुछ डेवलपमेंट चला है देश भर में। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो प्रधानमंत्री का गुजरात दौरा है और क्योंकि गुजरात एक ऐसा राज्य है जहाँ पे देखिए देश के सभी राज्यों के जो लोग हैं वहाँ पर कार्य करते हैं, वहाँ पर रोजगार करते हैं, नौकरी करते हैं, तो खास हो जाता है रोजगार इससे व्यापारिक दृष्टिकोण से।
जी
तो आज बड़ा डेवलपमेंट होना है। जी।
अब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं राजीव आप, क्योंकि देखिए जो निजी क्षेत्र में एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग कॉम्प्लेक्स की शुरुआत है, ये आमतौर पर एक आयोजन हो सकता है, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी इससे आगे की सोच रखते हैं और इसलिए उन्होंने बेहद संक्षिप्त दौरे में भारत और स्पेन के जो संबंध हैं उन्हें जोड़ने की कहीं ना कहीं बड़ी तैयारी की है।
बिल्कुल, देखिए, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यह दौरा है, इसमें स्पेन के प्रधानमंत्री सांचेज भी साथ में हैं, तो दोनों देशों के संबंध तो मजबूत होंगे ही। साथ ही आने वाले समय में कैसे दोनों देशों के व्यापारिक रिश्तों को और मजबूत किया जाए, कई समझौते भी हो सकते हैं जो सूत्रों से जानकारी मिल रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो देखिए, आज का दिन खास करके गुजरात के लिए बहुत बड़ा दिन है, क्योंकि प्रधानमंत्री एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग के प्लांट का उद्घाटन तो करेंगे ही, साथ ही तमाम डेवलपमेंट के कार्यों की आधारशिला भी रखेंगे।
जी
तो उसके इस दौरान स्पेन के प्रधानमंत्री भी मौजूद रहेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा चुनाव के दौरान जो वादा किया था कि आने वाले समय में देश को किस तरह से हमें अग्रणी देश बनाना है दुनिया के इस दौर में, और भारत को कैसे, क्योंकि भारत को हमेशा से विश्वगुरु के रूप में जाना जाता है, तो कैसे हम लोग को एक बार फिर विश्वगुरु बनना है। और उसी क्रम में प्रधानमंत्री का लगातार फोकस है, प्रधानमंत्री का जो विजन है 2047 तक भारत को हर दृष्टिकोण से विकसित राष्ट्र बनाना, दुनिया की तीसरी आर्थिक महाशक्ति बनाना, तो उसी क्षेत्र में इस तमाम डेवलपमेंट को देखे जा रहे हैं।
जी बिल्कुल।
जी।
चलिए राजीव, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी साझा करने के लिए। तो स्पेन के पीएम पेड्रो सांचेज भी मौजूद रहेंगे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 4800 करोड़ की परियोजनाओं का शुभारंभ।